नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विनय। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप सभी लोगों को बताएंगे कि यूपी फार्मासिस्ट की जो आपकी वैकेंसी आई है दोस्तों एलोपैथ वाली, इसमें दोस्तों जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैं पूरा सिलेबस वाइज अपने वीडियो के माध्यम से करवा रहा हूं। इसके पहले भी मैंने दोस्तों एक वीडियो अपलोड करके उसमें दोस्तों आपके जो यहाँ से पहला सिलेबस में आप सभी लोगों को सेक्शन ए दिख रहा होगा, इसमें रिलेटेड जो आपका फार्मास्यूटिक्स वाला जो ऑप्शन था, इसमें से दोस्तों जो आपके यहाँ से पाँच सिलेबस के आधार पर दिए गए हैं, इनके जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है दोस्तों मैं पहले करवा चुका हूं। उससे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस वीडियो का ये दूसरा सीरीज है। इसमें भी दोस्तों यही सारे जो आपको यहाँ से दिख रहे होंगे, जो कि metrology, reception, stabilization, processing of tablet, processing of capsules, इन सारे जो यहाँ से पार्ट ए वाला जो सिलेबस है इसका मैं खत्म करने वाला हूँ। सारे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बार बार एग्जाम में आपके फार्मासिस्ट एग्जाम में पूछे गए हैं वही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाने वाला हूँ। तो दोस्तों इसके पहले मैंने हिंदी में वीडियो एक बनाया था, तो दोस्तों कुछ बच्चों के कमेंट आए थे कि सर आप इंग्लिश लैंग्वेज में भी उसमें बताइए। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ट्रांसलेट करके पूरा एक तरफ हिंदी दूसरी तरफ इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में यहाँ से दिखाने वाला हूँ, जिससे जिन बच्चों को यहाँ से हिंदी समझ में आता है वो हिंदी में देखें, जिन बच्चों को इंग्लिश में क्वेश्चन देखना है वो दोस्तों बगल में क्वेश्चन इंग्लिश में भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस सिलेबस के आधार पर आपको जो सेक्शन ए में है उसका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बचे हुए हैं वो क्वेश्चन आप सभी लोगों को करवा देते हैं। तो दोस्तों जो पहला क्वेश्चन है आपके सामने यहाँ से दिख रहा होगा, एक साइड दोस्तों आप सभी लोगों को यहाँ से हिंदी में देखने को मिलेगा और दूसरी साइड दोस्तों जो क्वेश्चन है वह इंग्लिश में देखने को मिलेगा। यदि आपको हिंदी नहीं समझ में आ रहा है कुछ बच्चों को तो दोस्तों वे यहाँ से इंग्लिश में जो क्वेश्चन है उसको भी समझ सकते हैं। बाकी जो एक्सप्लेनेशन है मैं दोस्तों यहाँ से हिंदी में करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों यहाँ से जो हमारा पहला क्वेश्चन है जो कि जिलेटिन की चिपचिपाहट निर्धारित करने के लिए निम्नलिखित में से किस जिलेटिन सांद्रता का उपयोग किया जाता है सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल बनाने के लिए। तो दोस्तों यह कैप्सूल से रिलेटेड हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बार बार एग्जाम में पूछा गया है। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर हो जाएगा आप सभी लोग को यहाँ से ऑप्शन नंबर ए दिख रहा होगा, जो कि बासठ बटे ऑप्शन तीन यहाँ से जो एकदम राइट आंसर यहाँ से हो जाने वाला है, क्योंकि बासठ बटे तीन परसेंट जो होता है यह इसका उपयोग किया जाता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, आप सभी लोग एक एक क्वेश्चन को तैयार कर लीजिए। बाकी बगल में दोस्तों आपको इंग्लिश में भी क्वेश्चन दिख रहा होगा, यदि आपको वहां से देखना है तो एक एक क्वेश्चन को यहाँ से आप नोट डाउन कर सकते हैं। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन आप सभी लोगों के सामने यहाँ से दिख रहा होगा कि department of transport test D O T निम्नलिखित में से किसके लिए किया जाता है। तो दोस्तों जो यह टेस्ट है आपका एरोसॉल के लिए किया जाता है। तो यहाँ से राइट आंसर आपका एरोसॉल एकदम करेक्ट हो जाएगा। बाकी इंग्लिश में भी दोस्तों आप सभी लोगों को जो क्वेश्चन है वो बगल में ही बगल एकदम आप सभी लोगों को दिख रहा होगा, जिससे आप सभी लोगों को कोई भी दिक्कत यहाँ से नहीं होने वाली है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ से फार्मास्यूटिकल एरोसॉल में कण आकार का माप किसके द्वारा होता है। तो दोस्तों जो आपका कण आकार का माप होता है दोस्तों वो आपका डी पी क्यू के माध्यम से किया जाता है, जो यहाँ से राइट आंसर आप सभी लोगों को दिख जाएगा, जो कि यहाँ से आपका डी पी क्यू एकदम करेक्ट यहाँ से राइट आंसर हो जाने वाला है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है आपका ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट के अनुसार उन पदार्थों की सूची जिन्हें फुटकर में ही बेचा जाना चाहिए। पंजीकृत चिकित्सक का नुस्खा निम्नलिखित में से किस अनुसूची में दिया गया है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपकी अनुसूची पूछी गई है कि किस एक्ट के अनुसार इसको फुटकर में बेचा जाना चाहिए, तो जो आपका यह दोस्तों एक्ट होता है वह अनुसूची ए के अंतर्गत एच के अंतर्गत आता है। तो यहाँ से जो आपका अनुसूची एच एकदम करेक्ट यहाँ से राइट आंसर हो जाएगा। बाकी शेड्यूल्ड एच या इसको इंग्लिश में कहते हैं, आपको बगल में भी इसका राइट आंसर आप सभी लोग को इंग्लिश में भी दिख रहा होगा, जिन लोगों को दिक्कत है वो बगल से इंग्लिश में भी देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों आप सभी लोगों के सामने यहाँ से पूछा गया है, सही गैर ज्वलनशील प्रणोदक की पहचान करें। तो दोस्तों जो आपका सही यहाँ से हो जाएगा वह आपका ट्राइक्लोरोमोनो फ्लोरोमीथेन यहाँ से राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यह आपका जो गैर ज्वलनशील प्रणोदक होता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है दोस्तों, पहला एरोसॉल कीटनाशक किसके द्वारा विकसित किया गया? तो दोस्तों यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि जो पहला एरोसॉल कीटनाशक है वह किसके द्वारा बनाया गया है। तो दोस्तों यह जो आपका राइट आंसर हो जाएगा जो कि आपके गुडहू एंड सुलियान के द्वारा यह बनाया गया है, इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट होगा। ये सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बार बार एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, इसलिए दोस्तों एक एक क्वेश्चन को आप नोट डाउन करके नोट्स के माध्यम से बनाकर इसको अपने पास सुरक्षित रख सकते हैं, जिससे एग्जाम टाइम में आपको रिविजन करने में बहुत आसानी हो जाएगी। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि पहला फार्मास्यूटिकल एरोसॉल किस वर्ष में विकसित किया गया। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वह आपका उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में इसको विकसित किया गया, इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका उन्नीस सौ पचपन एकदम करेक्ट हो जाएगा। किस दवा को पहले फार्मास्यूटिकल एरोसॉल के रूप में तैयार किया गया है? तो दोस्तों जो आपकी दवा थी उसका नाम यहाँ से पूछा गया है, तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ से एप्रीनेफ्रिन, यहाँ से राइट आंसर एकदम करेक्ट हो जाएगा, जो कि ऑप्शन ए में आप सभी लोगों को दिख रहा होगा। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि एरोसॉल कंटेनर में डिप ट्यूब निम्नलिखित में से किसी एक से बनी होती है। तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपसे पूछा गया है किससे बनी होती है। तो दोस्तों जो आपका पॉलीप्रोपिलीन होता है इसके माध्यम से या जो आपकी एरोसॉल कंटेनर में डिप ट्यूब होती है वह बनी होती है, इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका पॉलीप्रोपिलीन एकदम करेक्ट यहाँ से आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एरोसॉल के माध्यम से दवा वितरण की दक्षता को बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वह आपका पैमाइश वाल्व एकदम करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि दक्षता को बढ़ाने के लिए इस जो वाल्व का प्रयोग वहां पर किया जाता है। इनहेलन एरोसॉल निकालने के लिए किन कंटेनरों का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका स्टेनलेस स्टील के कंटेनर होते हैं उन कंटेनरों का उपयोग इसमें अत्यधिक किया जाता है, इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एरोसॉल बोतल वाल्व असेंबली में वाल्व बॉडी हाउसिंग निम्नलिखित में से किससे एक से बना होता है? तो दोस्तों जो आपकी वाल्व होती है वह आपके यहाँ से ऑप्शन में आपसे लोग को नायलॉन दिख रहा होगा, जो कि ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा सकता है और बार बार यह क्वेश्चन रिपीट होता है, इसलिए सारे क्वेश्चन को मैं आपसे यही बोलना चाहूँगा कि जितना भी मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ यदि आप उसका एक बार घर पर प्रैक्टिस कर लें और उन क्वेश्चनों को आप नोट डाउन कर लें और उसकी एक नोट्स बना लें, जिससे एग्जाम टाइम में आपको बहुत आसानी हो जाएगी और एक एक क्वेश्चन आपका तैयार हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा प्रणोदक मौखिक रूप से उपयोग में एरोसॉल में प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों जो मौखिक रूप में आपका यहाँ से एरोसॉल में प्रयोग किया जाता है दोस्तों वह आपका यहाँ से ट्राइक्लोरो मोनोफ्लोरोमीथेन यहाँ से एकदम करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा यूज इसी यहाँ से पदार्थ का वहाँ पर किया जाता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आप सभी लोगों से यहाँ से पूछा गया है कि फार्मास्यूटिकल एरोसॉल में प्रणोदक की पहचान किसके द्वारा की जाती है। तो दोस्तों यहाँ से एक एक क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपके लिए छांट कर लेकर आया हूँ, जो कि आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए सारे क्वेश्चन को अच्छे तरीके से आप जरूर पढ़ लीजिएगा। अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ से दो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका जो पी एस कैटेगरी होती है एकदम करेक्ट हो जाएगी, जो कि यहाँ से फार्मास्यूटिकल एरोसॉल के प्रणोदक की पहचान करने के लिए किया जाता है, इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका पी एस कैटेगरी एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों एरोसॉल पैकेजिंग कंटेनर को दबाव का विरोध करना चाहिए। तो दोस्तों कितने पर जो दबाव का पैकेजिंग कंटेनर है वह प्रयोग करना चाहिए और विरोध करता है, तो दोस्तों वह आपका एक सौ चालीस से एक सौ अस्सी पी एस जी के दबाव को वह झेलता है, इसके विरोध को वह करता है, इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। गैसकेट बना होता है, तो दोस्तों जो आपका गैसकेट बना होता है वह किस पदार्थ का बना होता है, यही यहाँ पर पूछा गया है। तो यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ से ब्रूर एन और नियोप्रीन रबड़ जो होता है इन दोनों से यह बनाया जाता है, इसलिए दोस्तों राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी दोनों एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ से एरोसॉल के निर्माण में शामिल होता है। तो दोस्तों जो आपका एरोसॉल के निर्माण में होती है वह आपकी संपीड़ित जो गैस भरना होता है वह प्रक्रिया यहाँ से सबसे अधिक उपयोग में ली जाती है, इसलिए राइट आंसर यहाँ से ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अठारह क्वेश्चन मैंने यहाँ से आपसे करवाए हैं, आशा है ये सारे क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, इसलिए दोस्तों इस क्वेश्चन को नोट डाउन कर लीजिए। अगले वीडियो के माध्यम से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बचे हुए हैं वो भी क्वेश्चन आपको करवाएंगे और पूरा सिलेबस को करवाएंगे, इसलिए दोस्तों चैनल के साथ जुड़े रहें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। यदि आपका कोई डाउट हो तो कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। Thanks for watching.